नमस्कार साथियों, मैं मनीष भारती संस्कृति PCS प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत करता हूं। साथियों, आज के current affairs में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। आप जैसा कि जानते हैं, bpsc के प्रारंभिक परीक्षा को लेकर के पिछले एक वर्ष के current affairs का हम लोग लगातार रिवीजन कर रहे हैं। एक छोटे से ब्रेक के बाद आपकी और हमारी मुलाकात हो रही है। दरअसल मैं भी छठ पर्व के छुट्टी में चला गया था और अगर देखें तो तकरीबन अब आपके पास केवल एक महीने का समय है, तो हम अब उन टॉपिक पर लगातार देखेंगे जो ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है। आप लोगों के हिसाब से कुछ टॉपिक मैंने बताया था, उस पर भी हम अगले 10-15 दिन में आपको टॉपिक वाइज वो चीज़ें दे देंगे, ठीक है। अब लेक्चर नंबर 75 तक पहुंच चुके हैं। जो लोग अभी तक लेक्चर नहीं देखे हैं, क्या करना है, प्लेलिस्ट में जाइए, सारा लेक्चर वहां मिल जाएगा, एक एक करके देख डालिए यहाँ पर। अब चलिए, एक प्रश्न जो मैं आप लोगों को दिया करता हूं, आज का प्रश्न क्या है, बोधिसत्व पद्मपाणि की पेंटिंग स्थित है। ये चार विकल्प आपके सामने दिया गया है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है और संभव है कि इसे दोहराया जा सकता है, यानी कि फिर से ये एग्जाम में पूछा जा सकता है। bpsc ने पहले भी इस पर प्रश्न पूछा है, इसलिए ध्यान से इसको देखना है। चलिए अब आज के पहले टॉपिक पर चलते हैं, पहले प्रश्न के साथ 10 टॉपिक और 10 क्वेश्चन, ठीक है। निम्नलिखित में से bihar का कौन सा गांव आईआईटी फैक्ट्री के नाम से मशहूर है? यहां पर चार विकल्प आपको दिया गया है। bihar का दरअसल एक ऐसा गांव है जहां पर यह कहा जाता है कि घर घर से वहां पर आईआईटी निकलते हैं। तो यह गांव जो है गया जिला में स्थित है, bihar के दक्षिण में एक डिस्ट्रिक्ट है गया। तो bihar के गया में स्थित एक गांव है जिसका नाम है पटवा टोली गांव। यहां पर आपको विकल्प ए में दिख भी जाएगा। ध्यान रखिएगा, ऐसे फैक्ट पूछे जा सकते हैं। पिछले दिनों अखबार में ये गांव का नाम काफी चर्चा में रहा है। फिर से बता देता हूं, अगर डिस्ट्रिक्ट पूछा जाए तो आपको गया लिखना है, ठीक है। तो यहां पर इस गांव को आईआईटी की फैक्ट्री कहा जाता है। वजह यही है कि इस गांव में लगभग प्रत्येक घर से कोई ना कोई व्यक्ति किसी न किसी आईआईटी में जाकर के पढ़ा है, परीक्षा उत्तीर्ण की है। तो इसीलिए ये बहुत महत्वपूर्ण है, चर्चा में रहा है। बहुत ज़्यादा संभावना है कि यहाँ पर इसके साथ आपसे डिस्ट्रिक्ट पूछा जाएगा, क्योंकि आजकल क्या होने लगा है, स्टेटमेंट जैसा आने लग गया है, जैसे कि इस तरह का। तो इस तरह के क्वेश्चन में भी एक दो क्वेश्चन देख लेते हैं ताकि आप सही से इसको समझ पाएं। सार्वजनिक परीक्षा अनुचित साधनों की रोकथाम अधिनियम 2024। सबसे पहले ये जो अधिनियम है ना, इसी को ध्यान में रखिए, यही ज्यादा महत्वपूर्ण है। ये आपसे पूछा जा सकता है, इसके संदर्भ में कुछ कथन दिया गया है, उस पर विचार करना है, लेकिन इसको बाद में पढ़ेंगे हम लोग। सबसे पहले पुछल्ले शब्द को देखते हैं, कथन सही है या नहीं। क्या कहता है, इस अधिनियम के अंतर्गत सभी अपराध, यहां ध्यान दीजिएगा, सभी अपराध जो है संज्ञेय, गैर जमानती और गैर शमनीय होंगे। पहला स्टेटमेंट आपसे ये कहा गया है। दूसरा, सार्वजनिक परीक्षाओं में अनुचित साधनों के प्रयोग को रोकने के लिए इसे लागू किया गया है। तो सबसे पहले ये समझ लीजिए कि सार्वजनिक परीक्षा अनुचित साधनों की रोकथाम अधिनियम 2024 जो लाया गया, तो इसका मुख्य मकसद ही यही था कि जो परीक्षा हो रहा है उसमें अनुचित साधन के प्रयोग जो किए जा रहे हैं, चाहे वो पेपर लीक हो जाए या किसी तरह का वहां पर कदाचार हो, इन सब पर कैसे काबू पाया जा सके। साथ ही इस अधिनियम में यह भी कहा गया कि जितने भी अपराध होंगे वह संज्ञेय होंगे, गैर जमानती होगा और गैर शमनीय भी होंगे। इस लिहाज से देखेंगे इस कानून में ये दोनों ही पॉइंट जो है शामिल किया गया है, तो दोनों ही स्टेटमेंट सही होगा। आपसे पूछा गया है कि कथन सही है, हमने देखा कि कथन एक और दो दोनों ही सही है। विकल्प के आधार पर देखेंगे तो बी इस बात की पुष्टि करता है, एक और दो दोनों ही विकल्प बी में सही है। आगे बढ़ जाएं, bihar के किस गांव को पहला स्मार्ट विलेज के रूप में विकसित किया जाएगा? मोस्ट इंपॉर्टेंट, फोर स्टार लगा दीजिए। जिस तरह से स्मार्ट सिटी की बात की जा रही है, bihar में लगातार स्मार्ट विलेज को लेकर के चर्चा किया जा रहा है। इस गांव का चर्चा जो है लगातार अखबार में भी रहा है, इसीलिए ये पूछा जा सकता है। गांव का नाम है बाबर चक गांव। ध्यान रखिएगा, इससे संबंधित बहुत बातें आपसे नहीं पूछा जाएगा, एक फैक्ट के रूप में इस गांव का नाम आ सकता है बाबर चक गांव के रूप में। यहां पर एक बात आपके लिए असाइनमेंट है, आप मुझे ये बताइए कमेंट बॉक्स में लिख करके कि यह गांव जो है किस डिस्ट्रिक्ट में शामिल है, यानी कि किस डिस्ट्रिक्ट के अंतर्गत ये गांव आता है। दूसरी बात, जो ये जो स्मार्ट विलेज से संबंधित कुछ तथ्य हैं वह आपके पास होने चाहिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ जाएं। आगे बढ़ते निम्नलिखित में से bihar के किस जिले में सबसे अधिक गरुड़ पाए जाते हैं? ये देखा गया है पर्यावरण के दृष्टिकोण से पिछले कुछ समय से इंपॉर्टेंट रहा है, तो वैसा कोई भी टॉपिक जो एनवायरनमेंट से रिलेटेड रहा हो उस टॉपिक को अच्छे से पढ़ लीजिए। और इस डिस्ट्रिक्ट का आपसे अगर नाम पूछा गया है तो यहाँ पर हम भागलपुर की चर्चा करेंगे, ठीक है। भागलपुर में कहा गया है कि सबसे अधिक गरुड़ की संख्या देखी गई है, इस लिहाज से ये इंपॉर्टेंट होगा। विकल्प डी के साथ आपको जाना है, भागलपुर के साथ इंपॉर्टेंट है। फिर से बता देता हूं, bihar का पहला साइबर थाना किस जिले में खोला गया? आप ध्यान दे रहे हैं मैं किस तरह के टॉपिक को ला रहा हूं, यानी कि किस जिले में यह काम किया गया है, किस जिले में इस तरह के काम हुए, यानी कि डिस्ट्रिक्ट वाइज चीजों को हम देखते हैं। किसी जिले में कुछ महत्वपूर्ण चीज हुआ है तो उसको लेकर के चल रहे हैं। साइबर थाना की बात किया गया है और यहां भी आपसे यही पूछा गया है कि डिस्ट्रिक्ट का नाम बता दीजिए, ठीक है। तो देखिए यह भी इंपॉर्टेंट है, लगातार साइबर अपराध जो है देश भर में बढ़ रहा है, उसको रोकथाम के लिए पटना में, तो अगर विकसित जो डिस्ट्रिक्ट होगा वहीं पर इस तरह के काम किए जाएंगे, तो जाहिर सी बात है पटना का नाम आपको लेना है। चलिए अब छठे पर चलते हैं।
राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण एनजीटी ने bihar सरकार को किस नदी में घड़ियाल वन्यजीव अभ्यारण्य बनाने का निर्देश दिया है? सबसे पहले करना क्या है, इसको फाइव स्टार लगाना है। आंख मूंद करके इसकी तैयारी अच्छे से कीजिए और सबसे पहले यह जो एनजीटी है इसके विषय में ही सही से जानकारी होना चाहिए, पहले बता चुका हूं। दूसरी बात, घड़ियाल वन्यजीव अभ्यारण्य के विषय में पढ़ लीजिएगा, इस पर भी हम चर्चा कर चुके हैं। दरअसल अभी की जो स्थिति है उसके विषय में समझ लीजिए। एनजीटी यानी कि राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण ने bihar सरकार को पूछा गया है कि किस नदी, तो नदी का नाम है सोन नदी, ठीक है, सोन की बात की गई है, विकल्प बी के साथ आपको जाना है। सोन नदी में घड़ियाल वन्यजीव अभ्यारण्य बनाने का निर्देश दिया है bihar सरकार को, कहा है कि आप इसका पालन कीजिए। तो यह भी नदी से संबंधित ऐसे प्रश्न पूछे जाते रहे हैं। सातवें पर bihar का पहला ऑक्सीजन पार्क, क्या चीज पूछा गया है? ऑक्सीजन पार्क किस जिले में बनाया गया है? फिर से डिस्ट्रिक्ट के नाम, ठीक है। देखिए इस तरह का मैं आपको बता देता हूं कि एक दो प्रश्न हो सकता है डेढ़ सौ क्वेश्चन में से कि कोई ना कोई महत्वपूर्ण कार्य किस डिस्ट्रिक्ट में हुए हैं ये पूछा जाएगा, तो ये ध्यान रखना है। ऑक्सीजन पार्क की बात की गई है और इसको आपको फोर स्टार कम से कम लगा लेना चाहिए। देखिए यहां पर आपको दिख रहा है गोपालगंज में ये काम हुआ है, थावे में। bihar का पहला ऑक्सीजन पार्क जो है थावे यानी कि गोपालगंज जिले में बनाया जा रहा है, काम इस पर जारी है, यानी कि सी विकल्प के साथ आपको जाना है। bihar के किस जिले में राज्य का पहला, देखिए एक तो सबसे महत्वपूर्ण पहला शब्द आ गया, क्लाइमेट चेंज लर्निंग लैब खोला गया है। किस तरह से आजकल देख रहे हैं कि क्या हो रहा है, क्लाइमेट चेंज हो रहा है। देखिए नवंबर का मिड नवंबर में हम लोग आ चुके हैं, लेकिन मैं आपको स्वेटर पहने हुए नहीं दिख रहा हूं ना, एक शर्ट पहना हूं। आप भी जिस जगह पर बैठे होंगे आप भी शर्ट पहन के बैठे होंगे, टी शर्ट में होंगे, यानी कि गर्मी लग रहा है हम लोग, है ना, ठंड नहीं कहीं दिख रहा है। छठ के समय में लोग स्वेटर पहन के जाया करते थे, इस बार ऐसा कुछ नहीं दिखा है। यानी कि क्लाइमेट चेंज को लेकर के बातें की जा रही है, तो इस पर स्टडी करने के लिए एक लैब विकसित किया गया है और ये पहला कहा गया है राज्य का, और आपसे अगेन यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट का नाम पूछ लिया गया है, इसीलिए फिर से यह महत्वपूर्ण हो जाएगा। और इस तरह के लैब कहाँ खोले जाएंगे? जहां पर जो शहर विकसित होगा, जहां पर जितने भी आधारभूत संरचनाएं हैं वह पर्याप्त मात्रा में होगा। तो ऐसा कहां हो सकता है? तो वह पटना में ही देखने को मिलेगा। पटना एक निश्चित तौर पर bihar का सबसे कह सकते हैं विकसित जिला में से एक है। bihar का पहला fire brigade training institute centre कहां खोला जाएगा? क्या कहा गया है? Fire brigade training institute centre, और ये क्या कहा गया है? पहला, यानी कि इंपॉर्टेंट हो गया। इस तरह के शब्द जहां पर लगे रहे उस पर थोड़ा सा रुक करके उसको पढ़ लेना है। और ये बिहटा में इसकी बातें की गई है। bihar का पहला fire brigade training institute centre जो है पटना के बगल में ही है, या कह सकते हैं कि पटना के ही बिहटा में। तो अच्छा, एक चीज ध्यान रखिए, यहां पर आपके साथ विकल्प में खेल किया जा सकता है। ये ऐसा दे देता कि बिहटा ना दे करके पटना देता और आप बिहटा पढ़ के गए तो आपको क्या करना था, फिर पटना में टिक लगाना था। यानी कि जो मोस्ट सुटेबल जो विकल्प होता है उसके साथ हमें जाना होता है, तो ये ध्यान में आपको रखना है। जाति आधारित जनगणना के अनुसार bihar का लिंगानुपात कितना है, है ना, सेक्स रेशियो को लेकर के पूछा गया है, यानी कि एक हजार पुरुष पर कितनी महिलाएं हैं, इस बात को लेकर के आपको बताना है। और यह जो अभी तक के आंकड़े हैं जाति आधारित गणना का, तो उसमें नौ सौ तिरपन बताया गया है, तो आपको इस आंकड़े के साथ बी के साथ जाना है। ऐसा एक तो फैक्चुअल प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है, तो बिल्कुल भी उससे कंफ्यूज नहीं होना और उसका सही जवाब देकर के आना, क्योंकि ये प्रश्न बहुत आसान होते हैं लेकिन कई बार आप ध्यान नहीं देंगे तो आप गलत कर ले जाएंगे। कुल मिलाकर के आज का जो पूरा ये लेक्चर रहा, हमने इसमें से यह देखा कि विभिन्न डिस्ट्रिक्ट को हमने उठाया कि किस डिस्ट्रिक्ट में क्या महत्वपूर्ण कार्य हैं। तो ऐसे करके आपको करना क्या है कि पूरे साल भर में बीस से पच्चीस टॉपिक मिलेगा जो डिस्ट्रिक्ट वाइज कुछ ना कुछ काम हुआ है। जैसे कि आज ही हम बात कर रहे हैं तेरह नवंबर को, आज क्या हुआ है तो दरभंगा में एम्स का उद्घाटन हुआ, तो bihar का दूसरा एम्स इसमें आया है, तो आपको ये ध्यान रखना है। एक समय देश में दो एम्स होता था और आज क्या हुआ, bihar में ही दो एम्स है। तो कुल मिलाकर के कहने की बात है कि ऐसे ही प्रश्न डिस्ट्रिक्ट वाइज आपसे बन सकता है। जो भी और अपडेट होगा उस पर भी ध्यान रखिएगा कि डिस्ट्रिक्ट वाइज क्या हो रहा है, ताकि वहां से कोई प्रश्न आपसे छूट ना जाए। चलिए अब अगले लेक्चर में हमारी आपकी मुलाकात होगी। अपना बेहद ख्याल रखिए, बहुत बहुत शुक्रिया, thank you.